जो तमाम पदादिकारी हैं जो हायर पोजीशन्स पर बैठे हैं उनको कहीं न कहीं ये हिदायत दी गई है कि अब आप कामकाज नहीं कर सकते मामला है क्योंकि भाई भी शर्मा ने यहां पर सीते तो अपर कुछ सवाल काफी समय से उठाये थे हाला कि समय लगता है लेकिन जीत होती है हमासर वाई भी शर्मा जे सर क्या हुआ था और किस तरह से आज एक कहीं नहीं जीत है आपकी आप काफी समय से संघर्च कर रहे हैं ऐसा है कि मैं इसको इस ठंक से अभी नहीं कहूँगा एक स्ट्रगल जरूर थी कि चैंबर आफ कामर्शन इंडस्ट्री एक हमारी एपक्स और्गनाइजेशन है जम्मो प्राविंस में जो पिछले 80 प्लस इयर से स्थापित हुई है और अपनी जमेवारियों को निभा रही है तो हमारे हाँ बीसो चोदा से लेके आगे जो हमारे इस वक्त प्रेजिडेंट है मिस्टर रकेश गुपता वो प्रेजिडेंट बने बीसो चोदा में बने फिर उन्होंने दोबारा इलेक्शन कंटेस्ट किया बीसो सतारा में और यह हमारी जो टर्म होती है यह दो साल की होती है और फिर वो वह बीस सो स्तारा में दुबारा जीतें फिर बीसुनी ताख मार्च अपरिल तक अनकी टर्म थी और ऐप्रिल में 202 में एलेक्शन होने चाहिए थे तो तौर तौमाम लोग जैसे organizations के election के मुतलग इंतजार करते हैं, वो करते हैं और एक ऐसा महोल पैदा होता है कि या तो कोई नया शक्स आगे आता है या पुराने ही कंटेस्ट करते हैं या या हमारे constitution में ये है कि दो साल के लिए आप elected नमाइंदगी विफारी कम्यूनिटी की कर सकते है और अगर आपने नमाइंदगी करना continue करना है तो आपको reelection सीक करना पड़ता है आफटर टू येर्स तो लेकिन बीसो उन्नी में जो election की हमें अमीद थी वो election इस टीम ने ना करवा के इस ढंक से कोई बात को कह दिया कि हमने जी एक general house meeting की है और उसमें इस बात को वहां से पास करवाया है कि हमारा जो टर्म है वो दो साल के लिए एक्स्टेंड ने जिसके आप जिकर कर रहे हैं वो बदला गया उस meeting में बदला गया constitution को follow नहीं किया गया constitution बदला नहीं को follow ना करके एक अपने ढंक से एक बात को तैय किया गया और उस meeting में ये कहा गया और ये चीज जो थी ले हुए हैं कुछ amendments हुई हैं कुछ election ये term को extend किया गया है तो वो that was, that had not gone well with the members of the chamber of commercial industry and they had taken strong exception to that के without election आप office bearers की जो वो नहीं आप उसको नहीं बन सकते द्वारा office bearers, you will have to face the elections and then you can be representative of the chamber. उसी के उसी के उपर जो पिछले दिनों court में जाना पड़ा और court ने उनको ये हदायत दी कि they are restrained from holding the positions of respective positions up to a particular date और अब ये एक बैंक के खातों के भी बात की जा रही है या आप कोई चीज बैंक के खाते उपरेट नहीं करेंगे और कोई as a office bearer नहीं करेंगे एक्ट नहीं करेंगे तो ये तमाम बातें हुई हैं तो सारी बात मैं इस लंक से as a past president of the organization as a past president of the chamber of commercial industry मेरी यही ला रहेगी के हमें इस अपेक्स organization के constitution के provisions के spirit की आदर करना चाहिए और मरियादा के इनुसार हमें चलना चाहिए और अगर उसमें ये लिखा हुआ है के दो साल के बाद election होने हैं तो दो साल के बाद election इससे पहले भी इससर आपकी तरफ से press conference भी की गई थी काफी समय से अगर मैं कहूँ अदालत का संखर्ष तो था लेकिन मीडिया के सामने भी आप अपना संखर्ष ला रहते हैं आप दिखा रहते हैं कि मैं ये चाहता हूँ कि constitution के दाएरे में रहकर काम हो लेकिन कहीं न कहीं कुछ चैसे रात और रात फैसे लिए जाते हैं जो मुझे नागवार गुजरते हैं लेकिन तमाम वो लोग आपके साथ थे उनका क्या मत था ने बस यही था वो सारे लोग अगर हम इकटे उस वकत थे तो हमने सोशल मीडिया, SMS के थूँ भी पब्लिक में इस awareness को फिलाया कि जो है election due है, election होने चाहिए यह पारी वर्ग से मुलकात की, आपने उस समय उनकी मत जाने की कोशिश की आखिर का tenure क्यों बढ़ा आ गया तो खेर वो सारे लोग clear थे कि इस तरह की हमारे समीधान में कोई प्रवीजन ही नहीं है, आप extension office bearership की होई नहीं सकती, आपको दो साल के बाद election contest करने ही है, यह तो clear cut constitution में लिखा है in the month of April, after every two years, elections will be held and election held करना, election को hold करना या constitution में किसी तरीके की तर्मीम करना, constitution को amend करने के लिए provision constitution में अलग तरीके से हैं और election होने का तरीका का अलग तरीके से हैं, उसके लिए बकाईदा एक process है, आपको अगर general house meeting बिकाल करनी हो, उसके लिए newspaper में बकाईदा देना पड़ता है, कुछ दिन का gap रखके, और वो जो दिया जाता है, फिर उसके बाद बकाईदा meeting जो है, वो उसके लिए का agenda circulate करना पड़ता है, और अपना amendment करने के लिए तो यहां तक है कि जब आपको ये amendments suggest करते हैं, जो proposed amendment है, वो पहले executive committee में रखी जा जाती है, जानी कि सबकी राय ली जाती है उसके बाद, बिल्कुल इस तहां से फैसले नहीं लिए, ऐसे नहीं होता है, कि आपने जैसे सोचा उसके कर लिया, यहां तक कि यह कहा जाता है, कि जो meeting हुई, एक इनों ने general house की meeting की, उसमें उनके ना general secretary थे, ना उनके secretary थे, और न agenda members में उनको circulate किया गया, लोगों को मालुमी नहीं था कि उस meeting में क्या होना है, और कई चीज़ें वहां पर discuss ही नहीं हुई, और उनका जिकर किया गया, जो minutes of the meeting जो अखवार में शाया किये गये, तो कुल मिलाके, आप से यही हमारी, यह कहना रहेगा, कि election process को follow करना वेपारियों की यह apex body है, जिसमें trade और industry की representation पिछले कई सालों से हो रही है, तो उससे एक election हो जाएं, तो हर वेपारी, कब तक उमीद है सर कि अब कहा जा रहा है कि आप office bearer की position पर नहीं रह सकते, money transaction नहीं हो सकती, आप तमाम चीज़ें नहीं कर सकते, जो काफी समय से आप क court में जाया गया है, कि एक election committee जहां election कोई ऐसी तश्कीर की जाए, इसको बनाया जाए और election का करके, जो लोग contest करना चाहते हैं, वो आ गया है, और election हो चुक्राइशाफ तो पर काफी समय से संघर्ष कर रहे थे, अदालत का दर्वाज़ा भी खट-खटाया गया, लेकिन तमा समीधान की कद्र नहीं की गई, उस body की कद्र नहीं की गई, उन सोच की कद्र नहीं की, विचारधारा कहा गई, यह बड़ा सवाल था लेकिन एक जीत के तोर पर ही है, क्योंकि संघर्ष रंग लाया है, उमीद है कि जल्द ही यहाँ पर elections होंगी, और तमाम वो लोग जो representation के माइने जानते हैं, जो जानते हैं कि किस तहां से तमाम व्यपारी वर की आवास बुलंद करनी है, वो सामने आएंगे, इसी के साथ क्यामरमन गुल्शन कुमार के साथ मैं रूहानी है, आप से बदा ले तो मुश्कार